Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हमारे 10th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है उसका जो हमारा चैप्टर चल रहा है दोस्तों, जिसका नाम है chapter number five Towards Green Energy. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का lecture नंबर नाइन आपके लिए लेकर आ गए हैं और आपको बता दूं कि फाइनली हम आ चुके हैं हमारे इस चैप्टर के आखिरी lecture video में, यानी कि फाइनली हमारा ये जो चैप्टर है वो आज खत्म हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हो कि ये जो चैप्टर है इसको हमें कंप्लीट करने में आज नौवां लेक्चर करना पड़ रहा है, यानी नाइन लेक्चर्स लग गए इस चैप्टर को कंप्लीट करने में। तो आप इमेजिन कर सकते हो, सोच सकते हो कि हमने हर टॉपिक कितने डिटेल में और कितने बारीकी से अंदर घुस के डीप में कंसेप्चुअल नॉलेज आपको दिया होगा, इसीलिए हमें इतना टाइम लगा। ठीक है, क्योंकि हमारा चैनल का जो मकसद है, आपको जैसे मैंने बताया था कि हम एक एक चीज आपको गहराई से बताते हैं, तो इसमें इतने सारे टॉपिक्स थे, छोटे छोटे टॉपिक्स को भी हमने बारीकी से एक्सप्लेन किया, चाहे वो कोई भी प्लांट हो, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन से लेके आपके थर्मल पावर प्लांट से, नेचुरल पावर प्लांट है, फिर आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट है, फिर आपके नेचुरल गैस वाले हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, फिर हमने देखा था विंड एनर्जी का यूज करके, फिर हमने देखा था कल के दिन सोलार एनर्जी का। तो सोलार एनर्जी का जो फोटोवोल्टिक इफेक्ट होता है, फोटोवोल्टिक से, सेल होता है, जिसमें हम लोग सोलार पैनल्स का यूज करके डायरेक्टली सोलार एनर्जी को किसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो हमने देखा था। और आपको मैंने एक चीज बताया था कि एक और मेथड होता है, सेम सनलाइट का यूज करके, सोलार एनर्जी का यूज करके हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को बना सकते हैं। तो वही हम आज पढ़ने वाले हैं और चैप्टर को खत्म करने वाले हैं। तो टॉपिक जो हमें पढ़ना है वो है दोस्तों सोलार थर्मल पावर प्लांट। तो ये जो सोलर थर्मल पावर प्लांट है ये कैसे चलता है, किस हिसाब से वर्क करता है, ये सभी चीज डिस्कस करेंगे, इसलिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। और साथ ही में अगर आपने हमारे जितने भी प्लेलिस्ट में हमने वीडियोस अपलोड करके रखे हुए हैं, जितने भी वीडियोस आपके साइंस में अपलोड हो चुके हैं, चैप्टर्स के कंप्लीट हो चुके हैं, मैथ्स आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, बाकी के जो सब्जेक्ट्स हमने स्टार्ट कर दिया हिस्ट्री ज्योग्राफी के, हर एक के वीडियोस अवेलेबल है प्लेलिस्ट में, तो जरूर से चेक करते रहना टाइम टू टाइम, ताकि आपको पता चल जाएगा कि हम कौन कौन से वीडियोस अपलोड ऑलरेडी कर चुके हैं। जरूर से चेक कर लेना। सेकंड चैनल जो है हमारा जे आर टॉक्स नाम का, उसको भी चेक कर लेना, क्योंकि उसमें हम आपके लिए बहुत सारे काम के वीडियोस डालते रहते हैं। और साथ ही में अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जरूर से इंस्टा पे भी फॉलो कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बेसिक लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करता हूं कि ये जो सोलार थर्मल पावर प्लांट जो आपको दिख रहा है इसका मीनिंग क्या है। तो हमने कल जो फोटोवोल्टिक सेल देखा था, फोटोवोल्टिक इफेक्ट यानी कि जो सोलार पैनल्स था वो क्या कर रहे थे, वो एक ऐसे डिवाइस है जो डायरेक्टली सन को एब्जॉर्ब करते हैं। जो प्लेट्स होते हैं सोलार पैनल्स के, वो सन को डायरेक्टली एब्जॉर्ब करते हैं सनलाइट को, एंड डायरेक्टली वो कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, आपके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यानी बिजली को वो क्या करते हैं बना देते हैं और उसको बैटरी में स्टोर किया जाता है। ओके, वो डायरेक्ट मेथड था। लेकिन यहां पे जो है आप देखोगे तो सोलार एनर्जी जो है उसमें थर्मल एनर्जी का भी इस्तेमाल हो रहा है, यानी कि क्या हो रहा है इन शॉर्ट ये थर्मल पावर प्लांट करके आ रहा है। तो थर्मल पावर प्लांट आ रहा है यानी कि कहीं ना कहीं इसमें हीट जो है इसका इस्तेमाल होगा। तो सेम यहां पे होता क्या है, बेसिक तरीके से पहले सुन लो इसको, कि जब हम सनलाइट का इस्तेमाल करते हैं तो सनलाइट के हेल्प से सिर्फ लाइट नहीं मिलती है, हमें क्या मिलती है, हीट एनर्जी भी मिलती है, यानी गर्माहट भी मिलती है। तो जब हमें हीट मिलता है दोस्तों तो वो हीट को इस्तेमाल किया जाता है, यूटिलाइज किया जाता है to heat the water, to warm the water, to heat the water, यानी कि पानी को गर्म करने के लिए और वो गर्म करके भाप बनाने के लिए, वेपर बनाने के लिए यहां पे किसका इस्तेमाल किया जा रहा है, सोलर एनर्जी का। आपको याद आ रहा है सबसे पहला जो टॉपिक था थर्मल पावर प्लांट का, उसमें भी सेम यही चीज था, लेकिन फर्क यह था कि यहां पे जो हम लोग डायरेक्टली सन का इस्तेमाल कर रहे हैं हीट एनर्जी लेने के लिए और पानी को गर्म करके भाप बनाने में, वहां पे हम लोग कोयला जला रहे थे। तो कोयला तो हमें बार बार मिलेगा नहीं ना, सन तो अनलिमिटेड है ना, हम लोग को तो हमेशा मिलेगा, जब भी दिन रहेगा तो हमेशा मिलेगा। तो इसीलिए यहाँ पे बोला जाता है कि डायरेक्ट हम सनलाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं। सनलाइट की वजह से, इतनी गर्मी के वजह से जो पानी है वो गर्म हो जा रहा है, एंड वो गर्म होने के बाद क्या हो जा रहा है, इतना हीट हो जा रहा है कि वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड फिर स्टीम को भेजा जा रहा है कहां पे, टरबाइन के पास। अब फिर से आ गया यहां पे टरबाइन, याद आ रहा है जितने भी चीजें हमने आज तक पढ़ी है सब में टरबाइन था, सिर्फ एक चीज को छोड़ के, जो कि था आपका सोलर फोटोवोल्टिक सेल, जो इसके पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया था, सिर्फ उसी में नहीं था, लेकिन हर चीज में टरबाइन आएगा। और पावर प्लांट आ गया मतलब तो टरबाइन आना ही आना है। तो यहां पे जो स्टीम प्रोड्यूस किया हमने पानी को गर्म करके सनलाइट की हेल्प से, उसको स्टीम को टरबाइन के पास, यानी जो आपका स्टीम टरबाइन होता है उसके पास भेजा जाता है। फिर टरबाइन जो है उसके ब्लेड जो है रोटेट होना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही टरबाइन के ब्लेड्स रोटेट होना शुरू हो जाएंगे, एंड जैसे ही वो रोटेट होगा तो किससे कनेक्टेड होता है, वो जनरेटर से कनेक्टेड होता है। एंड जनरेटर क्या करता है, बिजली बनाता है, क्योंकि उसके अंदर जब रोटेशन होता है तो कंडक्टर और मैग्नेट्स होते हैं जो कि आपस में रोटेट करते हैं एक दूसरे के अगेंस्ट में, जिसके वजह से बिजली जो है प्रोड्यूस होती है। और एक और चीज इसमें है कि जब बिजली प्रोड्यूस हो जाएगी तो उसको बैटरी में स्टोर किया जाता है, या फिर आपका जो भी डिवाइसेस होता है उसको स्टोर किया जाता है, and with the help of transformer या फिर जो भी रहता है उससे के थ्रू जो है वो सप्लाई किया जाता है अलग अलग जगह पे यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। और एक चीज यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे एक फंडा और होता है कि जो भी आपने गर्म पानी किया था वो वेपर्स में कन्वर्ट हो गया था, स्टीम में कन्वर्ट हो गया था, तो वो जब टर्बाइन पे जाएगा तो टकराएगा तो वो वेस्ट हो जाएगा, यानी कि अगर उसको आप ऐसे ही छोड़ दोगे तो वो रिलीज हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे ना एक कंडेंसर टावर यानी कूलिंग टावर भी लगाया जाता है। वो कूलिंग टावर क्या करता है, फिर से वो वेपर्स को ठंडा कर देता है और पानी में कन्वर्ट कर लेता है, और वही पानी फिर से यूटिलाइज किया जाता है, यानी कि पानी का भी वेस्टेज नहीं होता है। समझ में आ गया? तो यही था दोस्तों total overall process of the solar thermal power plant. लेकिन ये हमने अभी डायरेक्टली आपको बोला, अब मैं आपको डायग्राम के थ्रू भी एक्सप्लेन करूंगा एक बार, ताकि आपको अच्छे से और समझ में आ जाए, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा। तो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन आप देख रहे हो, यहाँ पे पाइप्स आपको दिख रहा होगा, ये जो पाइप्स है, पाइप्स के थ्रू नॉर्मल पानी भेजा जाता है, पाइप्स के थ्रू नॉर्मल पानी भेजा जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, आपको ये दिख रहा होगा, ये पैनल है, ये दिख रहा है एक तरीके का, ये क्या है, पैनल है, ये दिख रहा होगा आपको, ये क्या है, एक तरीके का पैनल है, ठीक है। ये जो पैनल होता है लगभग ऐसे शेप में होता है, ठीक है ना, ऐसा कटोरा शेप, ऐसा ऐसा दिख रहा है, ऐसा ऐसा शेप है ये, ये ऐसा शेप आपको दिख रहा है। ये क्यों है ऐसा शेप? क्योंकि जब सन का लाइट, समझ लो ये सन का लाइट जो है इधर से आ रहे होंगे, सन का लाइट दिन होगा तो सन का लाइट आ रहे होंगे, तो सन का जब लाइट आएंगे तो पाइप तो इतना पतला ही है, पाइप तो पतला ही है, तो पाइप के ऊपर तो चलो सन का लाइट पड़ रहा होगा, यानी हीट जो है ये पाइप एब्जॉर्ब कर रहा होगा, लेकिन कितना एब्जॉर्ब करेगा? एक नॉर्मल तौर पे आपके घर के ऊपर, बिल्डिंग्स के ऊपर, टेरेस के ऊपर क्या होता है, पाइप लगे होते हैं।
ठीक है। लोखंड के पाइप्स आजकल नहीं आते, लेकिन एक टाइम इमेजिन करो कि लोखंड के पाइप्स लगे हुए हैं, उसके अंदर पानी होगा, तो जब जितने दिन देर तक धूप रहेगा, यानी कि आप दोपहर से लेकर शाम तक देखोगे तो पाइप थोड़ा सा गर्म हो जाता है, उसमें से पानी भी जो है थोड़ा गर्म गर्म सप्लाई हो जाता है। लेकिन वो जो पानी होता है ना दोस्तों, क्या वो इतना गर्म होता है कि वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाए? नहीं। तो इसीलिए यहां पे एक एक्स्ट्रा अरेंजमेंट है। ये जो शीट आपको दिख रहा है, ये जो पैनल दिख रहा है, ये एक ऐसा पैनल होता है जो कि एब्जॉर्ब करता है, एक तरीके से एब्जॉर्बर बोल सकते हो आप। क्या बोल सकते हो? एब्जॉर्बर। ये क्या करता है, हीट को एब्जॉर्ब करता है और इतना हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, इसके पास इतनी कैपेबिलिटी होती है एब्जॉर्ब करने की कि ये पूरा का पूरा एब्जॉर्ब कर लेता है और इसी के थ्रू पाइप जा रहा है तो वो पाइप के अंदर पूरा का पूरा हीट सप्लाई कर देता है। एंड जैसे ही पूरा का पूरा हीट पाइप के अंदर सप्लाई हो जाएगा तो जो भी पानी इसके अंदर से जा रहा है वो तुरंत गर्म हो जाएगा और वो भी इतना गर्म हो जाएगा कि वो धीरे धीरे स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। एंड जैसे ही वो स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा तो यहां से वो पास करेगा स्टीम, स्टीम यहां से जाएगा, पाइप के थ्रू जाएगा एंड सीधा कहां पे जाएगा, ये वाले ये वाले मशीन के पास जाएगा जिसका नाम क्या है, टरबाइन। यही तो है मेन मशीन, टरबाइन के पास जाएगा। एंड जैसे ही टरबाइन के पास जाएगा, टरबाइन घूमेगा, उसके ब्लेड्स घूमेंगे, जैसे ही ब्लेड्स घूमेंगे तो एक्सियल के थ्रू वो जनरेटर को कनेक्टेड करता है, जनरेटर को कनेक्ट करेगा, जनरेटर रोटेट करेगा एंड उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। और हमारा जो मेन डिमांड है, जो हमें मेन चीज चाहिए, क्या चाहिए दोस्तों, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ये चीज हमें क्या हो जाएगी, मिल जाएगी। और जैसा मैंने बोला कि बिजली तो हमें मिल गई, ये जो बिजली है ये तो हमें मिल गई, लेकिन एक चीज ये है कि जो पानी यहाँ पे टरबाइन के पास आ रहा था उसको वापस से यूज भी करना है, यानी कि अब हम क्या करेंगे, ये जो स्टीम था इसको जो भेजा जा रहा था इसको ये वाले टावर, यानी कि क्या नाम है इसका, कूलिंग टावर के पास भेजा जाता है, जिसमें जो गरम गरम पानी है फिर से ठंडा किया जाता है, यानी गरम गरम वेपर स्टीम जो है वो ठंडा हो जाता है, फिर से वो पानी में कन्वर्ट किया जाता है एंड फिर से उसको कलेक्ट कर लिया जाता है एंड यहाँ से वापस से उसको सप्लाई किया जाता है, यानी कि घूम फिर के पानी वैसे ही सप्लाई हो रहा है, तो साइकिल कंटिन्यू चलता रहता है, पानी का वेस्टेज भी नहीं होता है और हमें बिजली जो है प्रोड्यूस होता भी रहता है और साथ में ये जो सोलर एनर्जी है ये भी इस्तेमाल होता रहता है, यानी कि बिना किसी प्रयत्न के, बिना किसी पोल्यूशन किए हर चीज से हमें क्या मिल जा रहा है, आराम से सोलर एनर्जी का यूज करके हम क्या बना पा रहे हैं, बिजली, हमारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी को बना पा रहे हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा। तो यही था दोस्तों ओवरऑल हमारा आज का टॉपिक। लेकिन आपको एक फ्लो चार्ट के माध्यम से अगर मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं तो सिंपल सा फंडा यह है कि सबसे जरूरी चीज फ्लो चार्ट में अगर हम बात करेंगे तो सबसे जरूरी चीज क्या चाहिए हमें को, कॉन्सेंट्रेटर चाहिए, ठीक है ना, कॉन्सेंट्रेटर चाहिए। तो कॉन्सेंट्रेटर क्या करेगा, लाइट को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, लाइट को एब्जॉर्ब करेगा एंड उसके बाद एब्जॉर्ब करने के बाद यहां पे क्या था, एब्जॉर्बर, ठीक है, तो यहां पे क्या था, एब्जॉर्बर, तो यहां पे आ जाएगा एब्जॉर्बर। फिर ये जो एब्जॉर्बर है अपना हीट एनर्जी को पास करेगा, कहां पे पास करेगा, वो स्टीम में कन्वर्ट कर देगा, तो यानी कि वो स्टीम टरबाइन में पास करेगा, तो यानी कि उसके बाद जो एनर्जी आ गई वो किस में आ गई, स्टीम टरबाइन में आ गई। अब ये स्टीम टरबाइन अपना घूमेगा तो किसके पास पास करेगा, जनरेटर के पास पास करेगा, ठीक है। और ये जनरेटर के अंदर क्या प्रोड्यूस होती है, बिजली प्रोड्यूस होती है, यानी कि इन शॉर्ट फाइनली हमें क्या मिल जाएगा दोस्तों, यहां पे हमें मिल जाएगा इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल यहाँ पे मिल जाएगा एनर्जी जो हमें चाहिए। तो ये फ्लो चार्ट आप याद रख सकते हो ताकि आपको ये टॉपिक पूरा एक्सप्लेन अच्छे से याद रहे। तो पहला चीज concentration, absorber, steam turbine, generator and electrical energy. तो ये आपको मिल गया तो डेफिनेटली आपको बहुत सारी चीज अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो मैं पूरी उम्मीद करता हूं दोस्तों ये टॉपिक जो कि बहुत सिंपल था, छोटा सा टॉपिक था, आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है जिसका नाम था स्टीम, माफ कीजिएगा, सोलर एनर्जी, जो टॉपिक हमारा दो लेक्चर से चल रहा था सोलर एनर्जी, जिसमें हमने इसके पहले के लेक्चर में फोटोवोल्टिक सेल का देख लिया और आज थर्मल पावर प्लांट का भी देख लिया सोलर वाला, तो वो भी हमने कवर कर लिया। तो ये पूरा का पूरा टॉपिक होता है समाप्त। और आपको बता दूं दोस्तों कि इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है फाइनली, जिस चैप्टर का नाम है Towards Green Energy, नौ लेक्चर के बाद आज जो है मैं आपको बोल रहा हूं फाइनली ये चैप्टर हो गया है टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, तो बस आज के लिए इतना ही। जल्द आपके सामने और लेक्चर्स लेकर आएंगे जिसमें हम आपके लिए नए नए चैप्टर्स, जो बचे हुए चैप्टर्स है वो भी शुरुआत कर देंगे और जल्द से जल्द आपका सिलेबस जो है कंप्लीट हो जाएगा। ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट तो हमने हर चैप्टर्स अपलोड कर दिए हैं ऑलरेडी, बस कुछ बचे कुछ हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगे। तो आप प्लीज चेक करते रहना प्लेलिस्ट को, और बाकी जो स्टैंडर्ड्स के, बाकी जो सब्जेक्ट्स के वीडियोस ऑलरेडी हमने अपलोड करके रख दिए हैं उसको जरूर से चेकआउट कर लेना। ठीक है, तो बस इतना ही था ये वीडियो और ये चैप्टर आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को जब अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.